पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह और नवजोत सिंह सिद्धू के बीच नहीं खत्म हो रही है तकरार। नमस्कार, मैं हूं अजय यादव और आप देख रहे हैं S P N nine news. स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे आज के इस खास अपडेट में। ये बात आप भी सुन सुनकर शायद परेशान हो गए होंगे कि भाई नवजोत सिंह सिद्धू ने लगभग एक महीने से भी ऊपर का समय बीत जाने के बाद अपना बिजली विभाग नहीं संभाला है, जो कि उनको छह जून को दिया गया था। उनके पुराने विभाग को लेकर उनको नया विभाग सौंप दिया गया था और साथ ही लोकसभा चुनाव में मिली करारी हार का ठीकरा कैप्टन अमरिंदर सिंह ने फोड़ दिया था सिद्धू पर भी। इसी बीच आपको बता दें कि पंजाब में मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर और कैबिनेट मंत्री नवजोत सिंह सिद्धू के बीच तकरार अभी भी जारी है। सिद्धू ने अभी तक बिजली मंत्रालय के कार्यभार को नहीं संभाला है और इसी बीच सिद्धू के दोस्त और पंजाबी गायक हिम्मत सिंह खुलकर उनके समर्थन में आ गए हैं। बता दें हम सभी को कि उन्होंने सिद्धू के समर्थन में एक गीत का वीडियो जारी किया है। इस गीत के माध्यम से हिम्मत ने कहा है कि नवजोत सिंह सिद्धू को सच बोलने की सजा मिली है। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा है कि लेकिन उनके साथ पूरा पंजाब है। सिद्धू के खिलाफ साजिश करने वालों को जनता ही सबक सिखाएगी। गौर की जाए इस बात पर कि नवजोत सिंह सिद्धू ने कैबिनेट में हुए बदलाव के एक महीने बाद भी अपने ऊर्जा मंत्रालय का कामकाज नहीं संभाला। अब ये मामला विपक्षी दलों के लिए एक मुद्दा बनता जा रहा है और तो और इसी को लेकर बी जे पी महासचिव तरुण चुग ने पंजाब के राज्यपाल को पत्र लिखा था। उन्होंने कहा था कि राज्य में आज संवैधानिक संकट उत्पन्न हो गया है। तो वहीं पंजाब में संवैधानिक संकट को लेकर जहां बातचीत हुई है, तो वहीं आपको ये भी बता दें कि चुग ने अपने पत्र में लिखा, सिद्धू गायब है, उनके और मुख्यमंत्री के बीच झगड़े के कारण संवैधानिक संकट आ पड़ा है। मैं राज्यपाल से निवेदन करता हूं कि वो पंजाब के हित में फैसला लें। अगर मंत्री काम नहीं करना चाहते तो किसी अन्य को विभाग की जिम्मेदारी दे देनी चाहिए। वो सैलरी उठा रहे हैं लेकिन काम नहीं कर रहे, उनके खिलाफ कार्रवाई जरूर होनी चाहिए। उल्लेखनीय है कि पिछले महीने छह जून को जहां मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने सिद्धू से शहरी निकाय के साथ पर्यटन एवं सांस्कृतिक मामले विभाग वापस ले लिए थे, तो वहीं उन्हें ऊर्जा मंत्रालय का प्रभार सौंपा था। अमरिंदर ने इसके लिए सिद्धू के खराब प्रदर्शन को जिम्मेदार ठहराया था।
हार के लिए सिद्धू जिम्मेदार, इस तरह की जहां खबरें वायरल रही हैं, तो वहीं आपको बता दें कि पंजाब में कांग्रेस को लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस में जिन पांच लोकसभा सीटों पर करारी हार का सामना करना पड़ा, उसे लेकर कैप्टन अमरिंदर सिंह ने सिद्धू के शहरी निकाय मंत्रालय के खराब कामकाज को ही जिम्मेदार ठहरा दिया था। वहीं सिद्धू का ये भी मानना है कि जिन लोकसभा सीटों पर कांग्रेस को हार मिली है उसकी जिम्मेदारी जो है सामूहिक है। वो जिम्मेदारी जो है सिर्फ सिद्धू की नहीं है बल्कि जिम्मेदारी सामूहिक है, ये नवजोत सिंह सिद्धू का बयान है। इसके अलावा सिद्धू ने यह भी कहा था कि हार के लिए पंजाब में पूरी पार्टी जिम्मेदार है, सिर्फ उन्हें ही जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। तो भाई सिद्धू ने काफी ज्यादा कोशिशें की हैं कि भाई मुलाकात हो सके उनकी राहुल गांधी से, लेकिन राहुल गांधी से उनकी मुलाकात केवल एक ही बार हो पाई है, जो कि दस जून को हो पाई थी। उसके बाद सिद्धू ने शायद मुलाकात की कोशिश जरूर की है लेकिन असफल रहे, असफलता हाथ लगी और वापस पंजाब लौट आते थे सिद्धू। बीते दिनों इस तरह की भी खबर वायरल रही कि दिल्ली में नवजोत सिंह सिद्धू ने डेरा जमाया हुआ था, लेकिन इन सब से पहले आपको बता दें कि असफलता हाथ लगने के बाद सिद्धू वापस पंजाब लौटे। अब जो समर्थन मिला है उनको पंजाबी गायक का, तो भाई इनके बीच की तकरार को फंसाया जा रहा है सिद्धू को, इस तरह का जहां संगीन आरोप लगाया जा रहा है, तो वहीं कैप्टन अमरिंदर पर ही सीधा सीधा लगभग ये निशाना साध रहे हैं, क्योंकि कैप्टन अमरिंदर ने ही सिद्धू को जिम्मेदार ठहराया था और साथ ही कैप्टन अमरिंदर ने ही तमाम तरह की बातें सिद्धू को लेकर कही थी और विभाग भी जो बदला गया था जहां कैप्टन अमरिंदर द्वारा, तो वहीं अब तक सिद्धू ने वो विभाग नहीं संभाला है। अब इसके सपोर्ट में जरूर हाल ही में आ गए हैं हिम्मत सिंह, लेकिन सपोर्ट में आने पर उन्होंने ये तक कह दिया है कि पूरा पंजाब सिद्धू के साथ है। अब देखते हैं कि सिद्धू के साथ कितना है पूरा पंजाब, और जो तमाम तरह की खबरें नवजोत सिंह सिद्धू को लेकर बीते काफी दिनों से आ रही हैं, पार्टी में जो जो परेशानियां चल रही हैं सिद्धू के ना होने से, उन परेशानियों पर क्या हल निकलता है और क्या सही में कैप्टन अमरिंदर जो है सिद्धू को बेखामा में निशाना बना रहे हैं, क्या सिद्धू को सीधा सीधा निशाना बनाया जा रहा है, या आगे आने वाले वक्त में पता चली जाएगा। खैर ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहिए हमारे channel S P N nine news के साथ।